हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ पोहा और आलू से बना हुआ एक नाश्ता। तो चलिए आज की ये recipe शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक मिक्सी जार लेंगे, इसमें एक कप पोहा लेंगे। आप पोहा मोटा या पतला कोई भी ले सकते हैं और इसका एक फाइन पाउडर बना लेंगे। अब मैंने यहाँ तीन आलू लिया है। आलू मेरे छोटे हैं इसलिए मैंने तीन लिया है। अगर आलू बड़े हैं तो आप दो लें और इसे मोटे ग्रेटर से घिस लेंगे। आलू को आप घिसते समय पानी में डालते जाएँ, वरना आलू काला हो जाएगा। इस तरह से सारे आलू को घिस लेंगे और उसे दो तीन बार धो लेंगे, जिससे आलू का स्टार्च निकल जाएगा। गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। घी जब हमारी मेल्ट हो जाए तो उसमें आधा चम्मच Jeera डालें और उसे चटकने दें। उसमें आधा चम्मच सरसों डालें और एक चम्मच सफ़ेद Til डालें। इसमें दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और इसे थोड़ी देर भून लेंगे। अब इसमें एक कप पानी डालेंगे। जिस कप से आप पोहा लेंगे उसी कप से एक कप पानी डालें। अब उसमें घिसे हुए आलू को डाल देंगे और इसे दो मिनट तक पकाएँगे। दो मिनट हो चुके हैं। अब इसमें पिसा हुआ पोहा डाल देंगे और इसे लगातार चलाते हुए एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ लो रखें। इसमें आधा कप बेसन डालेंगे। जिस कप से पोहा लिया है उसी कप से आधा कप बेसन डालें और इसे भी पोहा के साथ अच्छी तरह मिलाते हुए पका लें। इसमें एक कटा हुआ प्याज डालेंगे। आप चाहे तो प्याज स्किप भी कर सकते हैं। अगर धनिया पत्ता है तो धनिया पत्ता भी डालें। आधा चम्मच Lal mirch powder, स्वाद अनुसार नमक और एक इंच कटा हुआ अदरक डालेंगे और इन सभी सामग्री को अच्छी तरह पोहा में मिला लेंगे। जैसे जैसे पानी सूखते जाएगा, एक सॉफ्ट डो बनकर तैयार हो जाएगा। हमें इसमें पानी बिल्कुल नहीं रखना है। इस तरह चलाते हुए एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। गैस का फ्लेम बंद कर दें। नाश्ता के स्वाद को बढ़ाने के लिए हम आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे और चाट मसाला को अच्छी तरह मिला लेंगे। इस नाश्ता में पोहा का क्रंच, आलू का स्वाद और मसालों का फ्यूजन है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसे बेल लेंगे। हमें इसे बहुत पतला नहीं बेलना है और इस तरह चाकू की सहायता से आप किसी भी शेप में काट लें।
हमें कुछ इतना मोटा इसे बेलना है। इसी तरह सारे पोहा से बॉल बनाकर उसे बेल कर काट लेंगे। गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे। जब तेल हमारा गर्म हो जाए तो इसे हम फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो मीडियम रखेंगे। एक तरफ से जब ये अच्छी तरह सिक जाए तो इसे पलट देंगे और दूसरी तरफ भी हम इसे फ्राई कर लेंगे। इस तरह हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। अगर आपको मेरी यह recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर ज़रूर करें। हाँ, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इस तरह ये नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो गया है। इसे हम निकाल लेंगे। इसे आप हरी चटनी या सॉस के साथ सर्व करें। इसकी आवाज़ से ही पता चल रहा होगा ये कितनी क्रंची बनकर तैयार हुई है। आप एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। Thank you.